Hello friends, video most important कई बार ऐसा होता है आप service center पे गए, गाड़ी को दिखाया मुझे ये noise आ रही है सामने जो mechanic है या फिर service advisor है या वो noise को समझ नहीं पाते हैं उस noise को feel नहीं कर पाते हैं लेकिन आप गाड़ी को रोज चला रहे हैं आप उस थोड़ी सी भी noise को feel कर रहे हैं कई बार ऐसा होता है कि आपको satisfy करने के लिए वो लोग बोल देते हैं साब ठीक है ये part कराब है बदल देंगे ठीक हो जाएगा फिर नहीं होता बोलते ठीक है अब ये बदल देंगे फिर ठीक हो जाएगा कि उसके mechanism को feel करना आज सेम ऐसी problem इस गाड़ी में गाड़ी ए होंड़ी आइटन सर की गाड़ी है इनको problem आ रही है clutch में clutch दवाने में कुछ noise आ रही है अब noise से कई सारी चीज़े होती है देखिए clutch की noise है ठीक है clutch plate बदल देंगे pressure plate बदल देंगे clutch bearing बदल देंगे लेकिन जब उसकी जरुरती नहीं तो क्यों बदलेंगे पहले चीज़ होती है समझने की लेकिन हम एक technician है तो हमको एक समझ में आता है कि हम हार चीज़ को mechanical देखके हम समझ जाते है कोई noise आ रही है तो उसके advisor या car mechanic कोई भी देख रहे हो जरूर फायदा उठाएंगे चलिए स्टार्ट करते है वीडियो अब बताओ सब प्रॉब्लम क्या रही है आपको clutch की प्रॉब्लम गारी चलाते वक्त कोई पिकप की भी नहीं है कुछ भी नहीं है लेकिन एक irritation होता है जब गाड़ी चला रहे हैं गाड़ी में clutch दबाया बड़ा स्मूध दबती है जब अब मैं दबा रहा हूं 50% तक मुझे कोई feeling कोई प्रॉब्लम नहीं जब रिमेनिंग 50% जब दबाता हूं तब ऐसा लगता है जैसे कहीं पर rubbing noise है या तो clutch रब कर रही है या इसका oil में प्रावलम या pressure plate शिप रही है क्या problem में समझ नहीं आ रहा हूं बट मुझे ड्राइव गर तो बड़ा irritation होता है कि यह आधी clutch में कोई problem नहीं आधी अधी clutch में ऐसा लगता है कि जैसे चिपक गया इरिटेशन वाली आवाज है अब जब आप clutch दवाते हो तो पहले जो फिप्टी परसंट होते हैं उसमें आफाज नहीं आती है नहीं मैसूस होता अच्छा और clutch यह आवाज आपके कब आती है गाड़ी मैंने बड़ी कोशिश की पैटन निकालने की यह खड़ी में होती है सुबह चलती है तो हूँ शाम को होती है या लगातर लंबे रन पे एसा कोई पैटन निकलना स्टार्ट करते हैं गाड़ी को फिर आगे चलते हैं आपको भी फिल कराते हैं और इसको सुनने के लिए यह स्टेटिस्कोप है मेरे पाग और यह बनाया हुए कैसे बनाया वह भी बताऊंगा काम बहुत इंपोर्टेंट है इसका इस तरह की नौइस को फकड़ने में बहुत हके प्काष्ट होता है आगे से गाड़ी निकल जाये फिर हम गाड़ी आगे चलाते हैं गारी में कोय पालबलम नहीं पीकप में नर्मल हेगर… अभी बिल्कुल शो नॉर्मलुच है, और…" नना मॉऐचे ने स्बतलिएं की बाद में अभी उम खड़े हेगा थे, तब उस वास बाद मॉइटी गाड़े उनती तब वह़ी वह है ठीक हो थी अभी नही आरी है रेंडम कभी कभी आती है जब आप 50% दब आते हो उसके बाद जब आगे बढ़ते हो तब दया हुँ अव महिशा कर बान जब आप हादी अब हास्ट आप आप कर लोगोगों तेस्ट कर रहे तब आ रही इसे पहलें लोग ऑफ पीच में एक बार नाईस आ ररही है कई बार रिकॉर्ड नहीं हो रही है। आपको इट से सुनाँगों और में कि सुनाँगो अब हल्की सी नॉस में शूस हो रही है। हां हल्की सीूस इसमें है क्या देखो। स्टेटिस्कोप है। इस जगे से मैं clear सुन पाता हूँ कि noise कहां की है जरूरी है कि जिस noise को हम टेस्ट कर रहे है उसका mechanism पूरा हमारे दिमाग में घूम जाए उस noise को हर उस जगे fit करके देखना चाहिए घूमते हुए point पे आ रही है क्या हिलते हुए आ रही है क्या इस तरह से उस noise को fit करते है क्योंकि अंदर क्या चल रहा है हम बहार से देख नहीं सकते हम सिर्फ इससे अंदादा लगा सकते है और सटीक अंदादा अगर लगाएंगे अननेसेसरी पैसे किसी के waste नहीं करवाएंगे और सभी point पे पहुँच जाएंगे पॉइंट चपका दिया मैंने clutch pedal पे इससे हमको feel भो पाएगा कि यह clutch pedal के यहां से है आवाज या फिर gearbox के अंदर से अब इसको इम एक बार कान में लगाता हूँ 50% पे रोको अब इस टाइम पे हम कान आखे बंद करते हैं और अंदर का mechanism feel करते हैं जहां पे यह noise आ रही है जैसे clutch system में clutch पीछे flywheel घूम रहा है pressure plate प्रेस हो रही है उपर से clutch bearing है वो touch करता है वो starting में touch करता है उसकी noise नहीं है घूमते होए होता तो उसकी noise होती 50% पे रोकना है एक बार अब रोक के रखो थोड़े अब दबाओ रोक दो दो सेकंड के लिए रोक दो एक बार अब दबाओ बीच में एक आथ बार हलका सा वो जार का रहा है एक बार अंदर से चेक करूंगा इसको यहां से मैंने आपको feel कर आया अब मैं इसको लगाता हूँ क्लच सिस्टम पे अब एक बार बोनट खोल देना अब अब देखो इस तरह की जो आवाज होती ना इसमें तुरंत लोग बोल देतें साब क्लच प्लेट प्रेशर प्लेट क्लच बेरिंग तीनों का सेट मिला के आप चेंज कर दो प्रॉब्लम चली आएग और वह तीनों चीज़े मोटे खर्चे वाली होती है अब देखो जब यह क्लच को प्रेस किया जाता है तो यह पॉइंट हिलता है यह लगा हुआ है यह लगा हुआ है यह फॉर्ट खुम रहा है अब मैं यहां पे टेच करूंगा इसको अब एक बार क्लच को 50 पर सेंट पर प्रेस करके रखना है प्रेस किया है जी छोड़ो अब प्रेस करो हां चोड़ो नॉइस जो है वो अंदर से नहीं है है वो नॉइस बाहर से एक बार आपको सुनाता हूं मैं शायर इसमे रिकॉर्ड हो पाए लास्ट टाइम जी ऐसे मैंने रिकॉर्ड किया था है एड़फॉन लगाना आप और यह नहीं हां लगाता है अब क्लेच दबाओ एक बर पूरा दबा दिया है चोड़ो किसी परसंट पर करो चोड़ो कि दबाओ अब एक बर कर टो दुद्ट कर दो अब एक बर क्लच से पर अड़ा पूरी तरे पूरी तरे इह पूरी तरे पूरी अटा लिया हां पर परसेंट परसेंट नहीं है अब दबाओ अब एक बार मैं इसको अटा लेता हूं तेस्क कर लिया अब इसका कंक्लूजन बता देता हूं मैं आपको एक मिनिट आवाज बाहर से ही है उगर की यह है हां मतलब इसकी नहीं है अब के गेर वाक की नहीं है और प्रिशर प्रेश जाया अब यह जव प्रभलम् ती इसके क्या किया सकता था प्रिशर प्लेट गलज वयर्ग साथ में वार इन चारों चीजों का सेट चेंज किया जा सकता था कि ठीक है जी ये बदल दीजे नॉइस चली जाएगी लेकिन इन सारी चीजों की जरूरत नहीं है क्लच प्लेट प्रेशर प्लेट जब चेंज कराने जाते हैं तो लग बग 10,000 रुपय का एक मोटा मोटा खर्चा आता है औ क्यों की इस हमने किया यदि यह पाया कि वो लगार्श करते हैं वह बाख करते लिए चाहिए की ब्छ पड़ती है कि वायर वाकई में खराब हो गया तो सिर्फ क्लच वायर को भी चेंज करके काम चलाया जा सकता है बाकि और कोई मेजर प्रॉब्लम इसमें नहीं है अब मैं कोई भी ट्रिप करना हो तो कर सकता हूँ अभी आप कोई ट्रिप करने वाले थे ना तो इसलिए मैं वरिड इसलिए था कि कि आसा नहों क्लच प्रेट रस्ते में बोल जाए और जहां जाना है वहां की बजाए सर्वी सेंटर में पहुँच जाओं और जब यह नौइ कोई भी सुझाओ कमेंट बॉक्स में जरूर लिखके जाएगा विलूगा नेक्स वीडियो में ऐसे किस इंट्रस्टिंग टॉपिक के साथ थैंक्स पॉर वाचिंग